ओके, प्लगइन्स हमने लास्ट लेक्चर में हमने किए थे सारे के सारे प्लगइन्स जो कि हमें ड्यूरिंग द ऐप डिज़ाइन चाहिए होंगे। और इस लेक्चर में हम क्या करेंगे, हम Mood-Board क्रिएट करेंगे। Mood-Board बेसिकली क्या होता है कि जब भी हम ऐप डिज़ाइन करते हैं, हम डिफरेंट Designs, समटाइम हमें क्लाइंट्स डिफरेंट आइडियाज़ प्रोवाइड करता है। फॉर एग्जांपल जिस तरह के ऐप्स उसको पसंद हो वो आपको एप्पल स्टोर या प्ले स्टोर, Android, आईफोन जिसकी भी उसको ऐप्स पसंद है वो उसका आपको लिंक शेयर कर सकता है। तो आपने करना क्या है कि वो ऐप्स आपने अपने फ़ोन पे इंस्टॉल कर लेनी है और इंस्टॉल करने के बाद उसको प्रॉपरली ब्राउज करना है, उसके सारे पेजेस देखने हैं। फॉर एग्जांपल उस ऐप के अंदर कौन-कौन से पेजेस हैं। जो नॉर्मली आपको पेजेस मिलेंगे वो मिलेंगे आपको स्टार्टिंग में आपको एक स्प्लैश स्क्रीन नज़र आती है। और स्प्लैश स्क्रीन क्या होती है, फॉर एग्जांपल अगर आप फेसबुक ओपन करें, इंस्टाग्राम ओपन करें या कोई भी फेमस ऐप ओपन कर लें तो आपको उस ऐप का मिडल में एक लोगो और देन जो भी ब्रांड कलर है वो कलर यूज़ करते हैं, वो स्प्लैश स्क्रीन क्रिएट करते हैं। तो अगर आप फर्स्ट टाइम ऐप ओपन करेंगे तो आपको स्टार्टिंग में जो पेजेस नज़र आएंगे वो साइन अप करने के नज़र आएंगे या साइन इन करने के नज़र आएंगे। देन उसके बाद जो आपको होम पेज नज़र आएगा उसको हम होम पेज या डैशबोर्ड भी कहते हैं। तो अगर आप कोई भी ऐप डिज़ाइन करने वाले हैं तो मेक श्योर कीजिएगा कि जब भी आपको क्लाइंट कोई भी इस तरह की ऐप प्रोवाइड करे तो मेक श्योर करें कि आप अपने फ़ोन पे इंस्टॉल करें, उसको प्रॉपरली विजिट करें, उसके एक एक पेजेस पे जाएं, आपको डिज़ाइन आइडिया हो जाएगा कि फॉर एग्जांपल जिस कंपटीशन को हम फॉलो कर रहे हैं या लेट से जो भी हमारा क्लाइंट है उसका जो कंपटीशन है वो उसने किस तरह के फॉन्ट्स यूज़ किए हुए हैं, किस तरह के इमेजेस यूज़ किए हुए हैं, किस तरह के स्टाइल गाइड्स यूज़ किए हुए हैं। तो कोई भी ऐप डिज़ाइन करने से पहले मेक श्योर करें कि आप अपने क्लाइंट से उसकी कंपेटिटर्स की ऐप्स उससे मस्ट मांगें, जो भी उसके कंपेटिटर्स हैं। अगर उसके कंपेटिटर, कंपेटिटर्स नहीं है, वो फर्स्ट टाइम कोई भी इस तरह का आइडिया क्रिएट कर रहा है जो कि मार्केट में अवेलेबल नहीं है, तो उस केस में हम क्लाइंट को ये कहते हैं कि आप हमें वो वाली ऐप या कोई भी ऐसी ऐप जिससे आप इंस्पायर्ड हैं या आपको लगता है ये क्लोज टू योर आइडिया है, तो आप वो ऐप हमें बता दें। वो ऐप हम इंस्टॉल करेंगे। अगेन उसका पर्पस यही होगा कि हम कलर्स देखेंगे, उसका आइडियाज़ देखेंगे, उसका ब्रांड स्टाइल देखेंगे कि उसने किस तरह से चीज़ों को यूज़ किया हुआ है, सो दैट हमें पता हो कि मिनिमम डिज़ाइन बेंचमार्क ही है। और उसके बाद सेकंड काम हम क्या करते हैं, हम एक Mood-Board क्रिएट करते हैं। Mood-Board में हम क्या करते हैं कि हम अपने इस आर्ट बोर्ड को थोड़ा सा साइज़ इंक्रीज़ कर लेते हैं। अब जितने भी डिज़ाइन आइडियाज़ या तो क्लाइंट हमें प्रोवाइड करेगा या लेट से हम खुद सर्च करते हैं और इस आर्ट बोर्ड के ये नेम पर डबल क्लिक करते हैं, हम इसको कर लेते हैं Mood-Board। तो जो भी डिज़ाइन हमें पसंद आए, जो क्लाइंट्स को पसंद आए, जो क्लाइंट ने एग्जांपल्स दिए हैं, वो सारी की सारी हम लोग क्या करेंगे, उन सारे आइडियाज़ को हम यहाँ पे प्लेस कर लेंगे। ओके, तो आइडिया सर्च करने के लिए हम क्या करते हैं, हम सिंपली पिंटरेस्ट पे सर्च कर लेते हैं। पिंटरेस्ट ऑलरेडी यू नो के बहुत फेमस इमेजेस की वेबसाइट है, या इसके अलावा आप बिहेंस पे सर्च कर सकते हैं। बिहेंस के अलावा ड्रिबल, ड्रिबल और बिहेंस है बेसिकली ये डिज़ाइनर कम्युनिटीज़ की वेबसाइट है। यहाँ पे डिफरेंट डिज़ाइनर्स अपने अपने पोर्टफोलियो पोस्ट करते रहते हैं और मैं रिकमेंड करूँगा कि आप जितनी भी चीज़ें डिज़ाइन करें, चाहे वो एज ए सैम्पल डिज़ाइन करें या लेट से अपनी असाइनमेंट्स डिज़ाइन करें, तो जो भी आप डिज़ाइन करेंगे वो सारे के सारा हम बिहेंस और ड्रिबल रिपोर्ट करेंगे। इस पर भी इंशाल्लाह एक लेक्चर हम कवर करेंगे जो कि आगे जाके आएगा जब हम ये डिज़ाइन वाला पार्ट कवर कर लेंगे। सबसे पहले हम पिंटरेस्ट से स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे हमने क्या करना है, बिकॉज हमने जो ऐप डिज़ाइन करनी है इस कोर्स में वो शॉपिंग से रिलेटेड है, तो हम क्या करेंगे, शॉपिंग ऐप ui लिख के सर्च करेंगे। तो यहाँ से आप ब्राउज़ कर लें जो भी Designs आपको अच्छे लगते हैं, जो गाइड्स लाइंस आपको अच्छी लगती हैं, जो स्टाइल्स आपको अच्छे लगते हैं, हम रैंडमली कुछ इमेजेस यहाँ से पिक कर लेते हैं। तो मुझे ये बहुत अच्छा लग रहा है, ये मिनिमल सा डिज़ाइन है और इसके अंदर ये ओ-, ये मिनिमल सा डिज़ाइन है और ये इतना ओवर क्राउडेड भी नहीं है, तो आई लाइक दिस इमेज। तो यहाँ से इसको मैं करूँगा कॉपी इमेज और इसको जाके हम अपने ये Mood-Board पे पेस्ट कर लेते हैं और कीबोर्ड से मैं शिफ्ट प्रेस करूँगा और इसका साइज़ रिसाइज कर लूँगा। और शिफ्ट इसलिए प्रेस किया है क्योंकि मैं नहीं चाह रहा कि इसके प्रोपोर्शन डिस्टर्ब हो। तो एक दो इमेजेस हम और पिक कर लेते हैं। अब हम यहाँ पे सर्च करते हैं, लेट से शॉपिंग ऐप ui। अब शॉपिंग की जगह हम यहाँ पे ई कॉमर्स भी यूज़ कर सकते हैं, e commerce app UI design. तो यहाँ से आपको जो भी डिज़ाइन पसंद आता है आप उसको यहाँ से पिक कर लें। ओके, लेट से हम ये वाला पिक कर लेते हैं। ओके, तो ये हमने इमेज ओपन कर लिया है। अब लिस्ट, अब बिहेंस के अंदर क्या इशू है, बेसिकली बिहेंस आपको इमेज सेव करने नहीं देता। तो आपने करना क्या है कि इसका एक छोटा सा हैक है, अगर आप इस पर राइट क्लिक करें, यहाँ से इंस्पेक्ट में आए, तो आपके पास ये इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगी, या, या राइट पे होगी या हो सकता है इस तरह से बॉटम पे हो। ठीक है, तो इसको हम अगेन इंस्पेक्ट कर लेंगे और ये हमें एग्जैक्टली ये देखें ये इस डिफ पे ले आएगा। और आप इसको ये छोटे से एरो पे क्लिक करें, एक्सपेंड करें और ये इमेज है। ठीक है, और इस इमेज पे क्लिक करेंगे तो आपके पास ये छोटा सा पॉपअप शो हो जाएगा। तो उसके बाद ये नीचे इसका लिंक है, आप इस पर क्लिक करें तो वोला, हमने इमेज ढूंढ लिया। अब यहाँ से सिंपली कॉपी इमेज करें और यहाँ से वापस अपने Adobe XD पे वापस आएँ और ये इमेज पेस्ट कर लें। अब मैं इसको जूम आउट कर लेता हूँ कंट्रोल माइनस, और अगर आप मैक यूज़ कर रहे हैं तो कमांड माइनस और शिफ्ट प्रेस करके हम इसको रिसाइज कर लेंगे। ठीक है, तो ये हमारे दो डिफरेंट इमेजेस हो गए और एक हम और ढूंढ लेते हैं और ये हम ड्रिबल से सर्च करते हैं। तो अगेन क्या करना, आपने यहाँ पे सर्च पे आना और यहाँ से हमने, आ, शॉपिंग ऐप ui, अगेन हम सेम वर्ड से सर्च करते हैं और यहाँ से हम कोई एक हम ये वाला पिक कर लेते हैं बिकॉज ये बहुत वाइब्रेंट लग रहा है।
ओके, और इसको क्लिक करने के बाद आपने इस पर ये देखें आपको जूम का बटन आ रहा है, आपने अगेन एक दफ़ा और क्लिक कर लेना है तो ये जो इसका इमेज का फुल साइज़ है या हाई रेजोल्यूशन इमेज है वो शो हो जाएगा। ओके, तो हम इसको अब कॉपी कर लेते हैं, कॉपी इमेज, और वापस Adobe XD पे आते हैं और हम इस इमेज को भी शिफ्ट प्रेस करके इसको भी रिसाइज कर लेते हैं। तो इसको हम फुल साइज़ कर लेते हैं इस कुछ इस तरह से। सेकंड हमारा ये इमेज आ जाएगा और देन इसकी इसी के नीचे हम ये वाला इमेज प्लेस कर देते हैं। तो ये जी हमारा बेसिक सा Mood-Board क्रिएट हो गया। इसके अलावा अगर आपने मज़ीद पेजेस सर्च करने हैं तो आप यहाँ पे अगेन प्रिंटरेस्ट पे आते हैं, तो हम यहाँ से हम अपनी साइज थोड़ा सा चेंज करते हैं। अब हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ से सर्च करेंगे लेट से लॉगिन app ui. तो अब आपको यहाँ पे डिफरेंट लॉगिन्स के पेजेस मिल जाएंगे। यहाँ से आप डिफरेंट लॉगिन्स के पेजेस पिक कर सकते हैं जो हमने ऐप के शुरू में डिज़ाइन करते हैं। और इसके बाद अगर आपको लिस्टिंग के पेजेस चाहिए हो तो हम क्या करेंगे, शॉपिंग लिस्ट app ui. तो यहाँ से अब आपको बहुत सारे ऐसे पेजेस मिल जाएंगे जिसके अंदर ये देखिए ये लिस्टिंग वाला पेज है। तो अगेन यहाँ से हम इसको कॉपी इमेज करेंगे और इसके बाद कंट्रोल माइनस जूम आउट और इसको हम यहाँ पे प्लेस कर लेंगे और इसको भी हम यहाँ से इसके नेम पे क्लिक किया और इसको एक्सपेंड कर लिया। हम क्या करेंगे, इसको स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं। अगर हमें यहाँ से कोई और आइडिया अगर हमें अच्छा लगता है, लेट से दिस वन, और ये देखें ये बिहेंस पे पड़ा हुआ है, और इसी को स्क्रॉल डाउन किया तो हम लिस्टिंग वाला पेज को देखते हैं जिसके अंदर प्रोडक्ट की लिस्टिंग हुई हो। अगर नहीं तो हम यहाँ से वापस सर्च कर लेंगे शॉपिंग लिस्ट या शॉपिंग डिटेल app ui. तो सी अब हमारे पास शॉपिंग डिटेल के पेज भी आ गए हैं। अब हम यहाँ से ये वाला पिक करते हैं। ठीक है, इस Mood-Board को हमने यूज़ कैसे करना है ये इंशाल्लाह हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। तो हमारा ये पेज भी आ गया। ओके जी, तो इस तरह से हमारा Mood-Board कंप्लीट हो गया। अगर हम बाकी पेजेस भी चाहें, फॉर एग्जांपल जिसमें हमें आ, वो पेजेस चाहिए जिस जो कि चेकआउट वाले हैं या लेट से एड्रेसेस वाले हैं या डिलीवरी वाले पेजेस हैं और या डिफरेंट प्रोडक्ट शो वाले पेजेस हैं, फिल्टर्स वाले पेजेस हैं, तो जितने भी हमें पेजेस चाहिए तो हम वन बाय वन यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। और जितनी भी इमेजेस जो आइडियाज़ हमें अच्छे लगते हैं वो सारे के सारे हम ग्रैब करके यहाँ पे भी ऐड कर सकते हैं। अब इन Mood-Board के जो हमने आइडियाज़ पिक किए हैं इनको हमने यूज़ कैसे करना है ये इंशाल्लाह हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे।